Welcome to the geography. हाँ तो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कि हम geography क्यों पढ़ना चाहते हैं। ठीक है, geography पढ़ना क्यों अनिवार्य है हमारे लिए, geography के बिना हमारा काम क्यों नहीं चल सकता। ठीक है, geography इतना इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट क्यों है हमारे लिए, ये हमें आज जानना होगा, ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। ठीक है, the what is a earth? Earth is a planet. ठीक है, पृथ्वी क्या है? पृथ्वी एक हमारा रहने का स्थान है जिस पे हम रहते हैं। और ये पृथ्वी ही क्यों? पृथ्वी पर क्योंकि सारी की सारी दशाएँ और सारी की सारी चीज़ें मिलती हैं, जैसे ऑक्सीजन, पानी और हवा। <clears throat> तो हम पहले बात करते हैं वाई स्टडी द geography. ठीक है, हम geography का अध्ययन क्यों करते हैं या geography हमारे लिए क्यों इम्पोर्टेंट है। Geography give us, give us you life skill to understand the world around you and interact a global citizen. ठीक है, geography क्या करती है? हमें ग्लोबल स्किल प्रोवाइड करती है, अंडरस्टैंडिंग डेवलप करती है कि और इंटरेक्ट करती है कि ग्लोबल सिटीजन जो है वे कैसे रहते हैं। ठीक है, पृथ्वी पर किन किन जगह पर क्या क्या चीज़ों में परिवर्तन होता है, क्या क्या टेम्परेचर है वहाँ का, ठीक है, और क्या क्या वहाँ पर चीज़ें हैं। ठीक है, and second point, the geography provide excellent job opportunity specifically in ever changing world. ठीक है, और geography के द्वारा हमें पर जॉब अपॉर्चुनिटी भी बहुत अच्छी मिलती है। आप देख सकते हैं कि आपने कोई भी आदमी दूसरी जगह माइग्रेट कब करता है, या तो हेल्थ के लिए करता है, या फिर एजुकेशन के लिए करता है, या फिर या हेल्थ के लिए करता है, या एजुकेशन के लिए करता है, और या फिर बेटर जॉब के लिए करता है, या फिर विजिट करने के लिए करता है, घूमने के लिए करता है। ठीक है, और हम geography में अलग-अलग लोकेशन देख सकते हैं, अलग-अलग ज्वालामुखी देख सकते हैं, अलग-अलग जगह पर अलग-अलग पर्वतों का अध्ययन कर सकते हैं। ठीक है, Geography helps you become and engage the active citizen. और geography के द्वारा आप एक एक्टिव सिटीजन बन सकते हैं। सपोज आप देख सकते हैं कि दुनिया में होने वाली न्यूज़ कितनी है, कितनी प्रकार की घटनाएँ वहाँ पर हो रही हैं। ठीक है, हम सीख सकते हैं कि वहाँ पर अलग-अलग प्रकार की क्लाइमेटिक कंडीशंस क्या हैं, कि वहाँ पर किस-किस प्रकार की वनस्पति उगती है, किस-किस प्रकार के वहाँ पर अलग-अलग प्रकार की बायोडाइवर्सिटी है, अलग-अलग प्रकार के वहाँ पे जानवर हैं। ठीक है, Geography provide you with a well round educations. ठीक है, और geography के द्वारा आप अलग-अलग जगह पर देख सकते हैं कि what is education system in this world. ठीक है, और कौन-कौन सी सुविधाएँ, कौन-कौन सी एजुकेशन सिस्टम डेवलप है, और कौन-कौन से चीज़ें यहाँ पे की जाती हैं, और कौन-कौन सी चीज़ों को ज़्यादा सीख जाते हैं। ठीक है, geography के अध्ययन के द्वारा हम ये देख सकते हैं कि हमारी पृथ्वी क्या है, ठीक है, उस पर सूर्य का प्रकाश कितना आता है। फिर हम ये मेज़रमेंट कर सकते हैं कि सूर्य का प्रकाश जिन भागों में ज़्यादा आता है वहाँ पर क्या-क्या चीज़ होती है, ठीक है। ये देख सकते हैं कि एक एस्ट्रोनॉइट्स है। एस्ट्रोनॉइट्स क्या होते हैं? एस्ट्रोनॉइट्स वे होते हैं जो अंतरिक्ष विज्ञान की सैर करते हैं और जो बड़े-बड़े किसके द्वारा जाते हैं? यानों के द्वारा जाते हैं या स्पेस शटल के द्वारा जाते हैं। स्पेस शटल के द्वारा जाते हैं। स्पेस शटल क्या है? जिसके द्वारा अंतरिक्ष यान छोड़े जाते हैं, ठीक है। जैसे हमारे यहाँ की स्पेस शटल किसके द्वारा भेजी जाती है? इसरो के द्वारा भेजी जाती है। अमेरिका में नासा के द्वारा भेजी जाती है, ठीक है। और हम geography के अध्ययन के द्वारा हम और क्या जान सकते हैं? हम जान सकते हैं कि ऋतुएक परिवर्तन कैसे होता है, यानी कि क्लाइमेटिक कंडीशन कैसे होती है, वेदर कैसे बनते हैं। जैसे कि आप इस पिक्चर्स में देख रहे होंगे कि यहाँ पे जब सूर्य का प्रकाश नॉर्थ साइड, नॉर्थ पोल पे पड़ता है तो वहाँ पे क्या होता है? वहाँ पर दिन बड़ा होता है, यानी कि 21 जून को दिन बड़ा होता है। और जब साउथ पोल पे पड़ता है तो वहाँ पे क्या होता है? वहाँ पे होती है, वहाँ पे जब यहाँ पे सर्दी होती है तो वहाँ पे गर्मी होती है, यानी कि 22 दिसंबर को। फिर एक स्थिति ऐसी होती है जब सूर्य और सूर्य के सामने पृथ्वी इक्वल आ जाती है, ठीक है, ठीक है। और ये होता है 23 मार्च को। ये होता है, ये क्या होता है? ये 23 मार्च को, यानी कि 23 मार्च, ठीक है। और ये 23 सितंबर को दिन और रात बराबर होते हैं और इस स्थिति को बोलते हैं इक्विनॉक्स, ठीक है। और इसी स्थिति के कारण आपके दिन और रात बनते, दिन और रात भी बनते हैं और मौसम में परिवर्तन भी होता है, ठीक है। फिर हम देख सकते हैं, देखो जैसे आगे चित्र में दिखाया गया, दिसंबर और जून, ठीक है, ये हो गया मार्च और ये हो गया सितंबर, ये इक्विनॉक्स है, ठीक है। और यहाँ पर अलग-अलग प्रकार की ऋतुएं हो सकती है, ठीक है। अब हम अपने अर्थ को ब्लू प्लेनेट क्यों कहते हैं, हम ये जान सकते हैं क्योंकि यहाँ पे सबसे ज़्यादा क्या है, वाटर है, यानी कि 71% वाटर है और 29% भाग पर हम रहते हैं, ठीक है।
फिर why we study the map, ठीक है, हम अलग अलग प्रकार के मैपों का अध्ययन क्यों कर सकते हैं? मैपों का अध्ययन इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हमारा जो टाइम जोन है, आप ये लाइनें देख रहे होंगे, ठीक है, ये जो सीधी रेखाएँ हैं वे लॉन्गिट्यूड है और ये है लैटिट्यूड, ठीक है। इसके द्वारा हम किसी भी जगह की लोकेशन पता कर सकते हैं कि इतने एरिए में कौन सा है, कौन सी चीज़ है, ठीक है। और इनके द्वारा हम सैटेलाइट वगैरह का पता लगा सकते हैं, या फिर हमें किसी देश पर कोई भी मिसाइल वगैरह छोड़नी होती है तो हम उसकी लोकेशन ट्रेस करते हैं। और ये एक काल्पनिक रेखाएँ होती हैं, I S T international standard time zone, ठीक है। फिर मैप की अध्ययन क्यों ज़रूरी है? मैप का अध्ययन इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हम ये पता कर सकते हैं कि यहाँ पर कितने फॉरेस्ट हैं, ग्रीन भाग में कितने फॉरेस्ट हैं, या फिर कितने लैंड हैं, या कितने मैदानी भाग हैं, कितना भाग में पहाड़ हैं, माउंटेन हैं, ठीक है। ये पता कर सकते हैं कि कितने भाग में रेगिस्तान है। जैसे ये क्या है, साउथ अमेरिका के चिले है, चिले में क्या है, चिले के इस भाग में क्या है, यहाँ पर डेजर्ट्स है, ठीक है। फिर हम geography से ये जान सकते हैं कि अलग-अलग प्रकार की मिट्टियाँ कैसी होती हैं, सैंडी सोयल क्या होती है, ठीक है, सिल्ट सोयल क्या होती है और क्ले कैसी होती है, ठीक है। क्ले को हम चीनी मिट्टी भी कहते हैं, जिससे हम बर्तन भी बनाते हैं, ठीक है। फिर हम geography में अध्ययन से देख सकते हैं कि अलग-अलग जगह पर कौन-कौन सी सोयल मिलती है, ठीक है। Loam, sand, silt, clay, loam, sand और सिल्ट। फिर हम ये देख सकते हैं कि कहाँ की सोयल रेड कलर की होती है, कहाँ की ब्लैक कलर की होती है, कहाँ की ब्राउन कलर की होती है और कहाँ की थोड़ी सी, कहाँ की थोड़ी सी ग्रे कलर की होती है, ठीक है। जैसे ये आप देख सकते हैं एलुवियल सोयल, ठीक है, एलुवियल सोयल के बारे में जान सकते हैं। फिर देख सकते हैं कि किस सोयल में कितने प्रकार की वर्षा होने के कारण उसका कलर कैसा होगा, उसका टेक्सचर कलर हो, कैसे होगा, उसके किस किस प्रकार के उसके अंदर अलग-अलग प्रकार के कितने प्रकार के उसके अंदर कार्बन्स पाए जाएंगे। फिर उसके अंदर कितने प्रकार का नाइट्रोजन हुआ है, कि वहाँ के कितने प्रकार की ह्यूमस है। ह्यूमस का मतलब क्या है कि, कि जब पेड़ पत, पेड़ों से पत्ते वगैरह या फूल वगैरह गिर जाते हैं तो उसके कारण उसके अंदर ऑर्गेनिजम्स या कंटेंट्स मिल जाते हैं, या कोई भी पशु।
या कोई भी पशु वगैरह मरने के बाद वे क्या होते हैं, वे ज़मीन के अंदर ही मिल जाते हैं, ठीक है, इस प्रकार से। फिर हम देखेंगे कि geography में क्या होता है। geography में अलग-अलग प्रकार के अलग-अलग प्रकार के क्या होते हैं, वन पाए जाते हैं। हम देखेंगे कि सदाबहार सदाबहार वन कहाँ जाते हैं, एवरग्रीन फॉरेस्ट कहाँ मिलते हैं। एवरग्रीन फॉरेस्ट वहाँ मिलते हैं जहाँ पर सूर्य का प्रकाश ज़्यादा होता है। और इन लंबे पेड़ ही क्यों होते हैं? ये लंबे पेड़ इसलिए होते हैं क्योंकि यहाँ पर अलग-अलग प्रकार की वनस्पतियाँ, अलग-अलग प्रकार के वेजिटेशंस मिलते हैं और सूर्य का प्रकाश और वर्षा ज़्यादा होने के कारण यहाँ पर अलग-अलग प्रकार की लंबाई पाई जाती है। फिर देखेंगे कि भारत में कहाँ कहाँ पे किस किस तरह की वर्षा होती है और कितनी वर्षा कितने एरिया में होती है, ठीक है। जैसे हम देख सकते हैं कि लंबे वन कहाँ पाए जाते हैं, ठीक है, कोणीय वन कहाँ पाए जाते हैं, ठीक है, झाड़ियाँ कहाँ पाई जाती हैं, ठीक है, इस प्रकार से हम जान सकते हैं। देखो इसके अंदर क्या है कि अब अलग-अलग प्रकार की झाड़ियाँ कहाँ मिलेगी, ठीक है, पर्णपाती वन कहाँ मिलेंगे, यानी कि डेफोडियस फॉरेस्ट कहाँ मिलेंगे, वे वन कहाँ मिलेंगे जहाँ पर पत्तियाँ गिराते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से हम अलग-अलग मैपिंग टेक्निक्स के द्वारा जान सकते हैं कि, कि किस किस तरह से कि कहाँ कहाँ कितने एरियाज़ में इन चीज़ों को कवर किया गया है। तो मैप की हमें क्यों आवश्यकता है, इसके बारे में हम अगली वीडियो में जानेंगे। फिर हम ये देखेंगे कि इसके द्वारा हमें पता लग जाएगा कि व्यापारी पवने किन्हें कहा जाता है, यानी कि ट्रेड विंड कहाँ जा किन्हें कहा जाता है। आपने देखा होगा कि कुछ जहाज़ों में पहले इस प्रकार से कपड़ा बांध दिया जाता था और जब हवाएं कपड़े पर टकराती थी तो क्या होता था, नाव वगैरह ये चलने लगती थी। तो इसको बोलता है ट्रेड विंड, ठीक है। हॉर्स विंड भी बोलते हैं क्योंकि पहले इन पे क्या होता था, इन जहाज़ों पे सबसे पहले इन पे हॉर्स लाए जाते थे, ठीक है। और जब व्यापारियों को लगता था कि हॉर्स का वजन ज़्यादा हो गया तो हॉर्स यहाँ से जहाज़ों से नीचे समुद्र में धकेल दिए जाते थे और जहाज़ का वजन कम कर दिया जाता था, इसलिए इसको हॉर्स विंड भी कहा जाता है। हम पृथ्वी के अलग-अलग भागों का अध्ययन करेंगे इसमें, ठीक है। तो geography इसलिए इम्पोर्टेंट है कि हमारी नॉलेज को, हमारी मैपिंग टेक्निक को, ठीक है, जानने में पृथ्वी की कौन सी कक्षा है, कौन सी कक्षा में जाने के बाद पृथ्वी पर सूर्य का प्रकाश आएगा। फिर हम जान सकते हैं कि जून में ही दिन बड़ा क्यों होता है, दिसंबर, दिसंबर 22 दिसंबर को कहाँ बड़ा होता है, 22 दिसंबर को दिन ऑस्ट्रेलिया में बड़ा होता है। सितंबर और मार्च में दिन और रात बराबर होते हैं, क्यों होते हैं, ठीक है। और हम इससे क्या होता है, हमारी पृथ्वी क्या है, देखो टिल्ट करके झुकी हुई है, यानी कि आप देख सकते हो कि हमारी पृथ्वी टिल्टेड है, यानी कि एक ही कोण पर झुकी हुई है, ये देख सकते हो आप, ठीक है।
ठीक है, तो हम इस तरह से जानेंगे कि हमारे लिए मैपिंग या क्यों ज़रूरी है। कुछ बच्चों ने मेरे से कल पूछा था कि why are we using the map, ठीक है, और हमें हाथ से बनाना क्यों अनिवार्य है। हाथ से मैप बनाना इसलिए अनिवार्य है क्योंकि बिना हाथ से बनाए मैप हम हम चीज़ों को याद नहीं कर सकते, हम इमेजिन नहीं कर सकते। सपोज़ आप एक न्यूज़पेपर पढ़ रहे या भविष्य में आप एक कलेक्टर हो, डॉक्टर हो, आपको कैसे पता लगेगा, या फिर आप एक जो जो जियोलॉजिकल इन जियोलॉजिस्ट हो तो आपको कैसे पता लगा कि हमारी पृथ्वी के अंदर किस किस प्रकार की संरचनाएँ हैं। Thank you, I hope you like this lectures and you get much more informations regarding this. और मैं नेक्स्ट पार्ट में भी बताऊंगा आपको कि हम किस किस प्रकार से मैपिंग को यूज़ कर सकते हैं। और ये जो आज की क्लास है नाइन्थ और टेंथ दोनों के बच्चों के लिए एक बहुत ही यूज़फुल होने वाली है, बहुत ही कंबाइंड टेस्ट है। ठीक है, I hope you like it. Thanks for watching.